BJP ने हरियाणा की 10 सीटों पर लिस्ट की फाइनल। हरियाणा चुनाव समिति की बैठक में लगी नामों पर मुहर। किसको मिला टिकट, किसका कटा पत्ता? BJP ने लोकसभा चुनाव 2024 की पहली लिस्ट तो जारी कर दी है, लेकिन हरियाणा के पत्तों पर अभी भी सस्पेंस कायम है। हरियाणा BJP का मजबूत गढ़ माना जाता है। विधानसभा से लेकर लोकसभा तक कमल की बयार है। हरियाणा की 10 सीटों पर BJP कोई भी ऐसा दाव नहीं खेलना चाहती जिससे कि एक भी सीट उनके हाथों से फिसल जाए, क्योंकि मोदी सरकार जिस 400 पार के आंकड़े का दावा कर रही है, उसमें हरियाणा की ये 10 सीटें काफी महत्वपूर्ण रोल प्ले करेंगी। सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक दरअसल पार्टी हरियाणा में 50-50 की इनिंग्स खेलने की रणनीति बना रही है, यानी 10 में से 5 सीटों पर वर्तमान सांसदों को टिकट दिए जाएंगे और 5 पर नए चेहरों को मौका दिया जाएगा। बताया जा रहा है कि करनाल, कुरुक्षेत्र, सिरसा, हिसार, भिवानी सीट पर बदलाव संभव है। जानकारों की माने तो BJP हरियाणा में स्वतंत्र रूप से चुनाव लड़ेगी, जेजेपी या किसी भी अन्य पार्टी का सहारा नहीं लेगी। उधर हरियाणा के प्रत्याशियों के बारे में कहा जा रहा है कि पूर्व कांग्रेसी सांसद और उद्योगपति नवीन जिंदल भी BJP नेताओं से संपर्क बनाए हुए हैं। वो कुरुक्षेत्र से टिकट पाने की जुगत में हैं। नवीन जिंदल के अलावा एक फिल्मी एक्टर और पूर्व क्रिकेटर का नाम भी काफी चर्चाओं में शुमार है। वे रोहतक से कमल के निशान पर चुनावी समर में उतरने का मंसूबा बनाए हुए हैं। डिटेल रिपोर्ट से सीटों के बारे में समझते हैं। अंबाला लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र से वर्तमान में BJP के रतन लाल कटियार सांसद थे, लेकिन 18 मई 2023 को उनका निधन हो गया था। अब कयास हैं कि BJP यहां से रतनलाल कटारिया की पत्नी बंतो कटारिया को मौका दे सकती है। यहां पार्टी के दबदबे के साथ सहानुभूति वोट भी BJP की झोली में गिर सकते हैं। इसके अलावा रतनलाल कटारिया मोदी सरकार में मंत्री भी रहे हैं। कटारिया इस सीट से लगातार दूसरी बार सांसद बने थे। कटारिया से पहले ये सीट कांग्रेस की कुमारी शैलजा के पास थी। शैलजा केंद्रीय मंत्री भी रह चुकी हैं। 2019 के चुनाव में रतनलाल कटारिया ने कुमारी शैलजा को रिकॉर्ड तीन लाख बयालीस हजार वोटों से मात दी थी। इससे पहले 2014 में कटारिया ने कांग्रेस के राजकुमारी वाल्मीकि को हराया था। साल 1999 में भी यहां से कटारिया ने जीत हासिल की थी, लेकिन 2004 और 2019 के चुनाव में ये सीट कांग्रेस की झोली में आ गई और कुमारी शैलजा ने जीत कर सीट पर कब्जा किया था। हिसार लोकसभा सीट। हिसार लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र से वर्तमान में BJP के बृजेंद्र सिंह सांसद हैं। इस सीट पर किसी पार्टी का मजबूत दावा नहीं किया जा सकता है, क्योंकि ये सीट कभी कांग्रेस तो कभी BJP तो कभी लोकदल तो कभी हरियाणा विकास पार्टी के कब्जे में रही है। इस सीट पर BJP जीत की गारंटी के साथ अपना मजबूत प्रत्याशी उतारना चाहेगी। हालांकि वर्तमान सांसद बृजेंद्र सिंह अपने टिकट को पक्का मानकर चल रहे हैं। बावजूद इसके यहां से कैप्टन अभिमन्यु और कुलदीप बिश्नोई के नाम की भी काफी चर्चाएं हैं। कैप्टन अभिमन्यु हरियाणा के कद्दावर नेता माने जाते हैं। वे हरियाणा सरकार में मंत्री भी रह चुके हैं। कुलदीप बिश्नोई भी हरियाणा की राजनीति में अच्छा और बड़ा कद रखते हैं। पूर्व सीएम भजनलाल के बेटे कुलदीप पहले तो कांग्रेस में थे, बाद में अलग होकर उन्होंने हरियाणा जनहित कांग्रेस पार्टी का गठन किया था। बिश्नोई इसके अध्यक्ष भी हैं। कुलदीप बिश्नोई भिवानी और हिसार लोकसभा सीट से सांसद भी रहे हैं। हिसार में उनका दबदबा है। कुलदीप के बेटे भव्य बिश्नोई आदमपुर सीट से BJP के मौजूदा विधायक हैं।
सिरसा लोकसभा सीट पर वर्तमान में सुनीता दुग्गल BJP की सांसद है। उन्होंने अशोक तंवर को बड़े अंतर से परास्त किया था। 2014 के चुनाव में आईएनएलडी के चरणजीत सिंह रोरी विजयी हुए थे। 2009 में ये सीट कांग्रेस के अशोक तंवर के कब्जे में थी। इस सीट पर लंबे समय तक कांग्रेस का राज था। भारतीय राष्ट्रीय लोकदल ने भी यहाँ से चार बार जीत हासिल की है। यह पूर्व मुख्यमंत्री और आईएनएलडी के अध्यक्ष ओम प्रकाश चौटाला का गृहनगर है। जानकार बताते हैं कि सिरसा सीट पर प्रत्याशी में बदलाव किया जा सकता है। सिरसा के साथ साथ कुरुक्षेत्र में भी नए चेहरे सामने आ सकते हैं। इनमें उद्योगपति नवीन जिंदल का नाम सुर्खियों में है। हालांकि फरीदाबाद, कुरुक्षेत्र, सोनीपत और रोहतक में भी BJP वर्तमान चेहरों को फिर से मैदान में उतार सकती है। वहीं महेंद्रगढ़ भिवानी से धर्मवीर का पत्ता कट सकता है।